Hey guys, welcome back to Optin Influencers और टेक्निकल एनालिसिस की इस वीडियो में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। गाइस, आज की वीडियो में मैं आप लोगों को मूविंग एवरेजेस बताऊंगा और कैसे आप इसका इस्तेमाल करके अपने ट्रेडिंग डिसीजंस ले सकते हो और पता कर सकते हो कि आपको सेल करना है या बाय करना है या राइट टाइम टू एग्जिट कौन सा हो सकता है। गाइस, जो भी मैं एडवाइस आपको दूंगा वो कोई फाइनेंशियल एडवाइस नहीं है, मैं सिर्फ नॉलेज शेयर कर रहा हूँ जो आप लोगों को हेल्प करेगी बेटर ट्रेडिंग करने में या इन्वेस्टिंग करने में। तो गाइज, इसी के साथ मैं आप लोगों से एक रिक्वेस्ट करूंगा, अगर आप पहली बार चैनल पे विजिट कर रहे हो तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब करके हमारी कम्युनिटी से जुड़ जाइए ताकि आपको लॉन्ग टर्म में अच्छे अच्छे वीडियोस मिलते रहें, प्रीमियम क्वालिटी नॉलेज मिलती रहे जो आपको बहुत ही रेयरली देखने को मिलती है आज की दुनिया में। गाइज, अगर आप लोग टेलीग्राम से जुड़ना चाहते हो तो वहाँ पे भी जुड़ जाइए, क्योंकि वहाँ पर आपको यूट्यूब से पहले अपडेट मिल जाएंगी क्रिप्टो के वर्ल्ड से रिलेटेड। गाइस, अब चलते हैं वीडियो में डायरेक्टली। तो डायरेक्टली वीडियो में चलेंगे, हम देखते हैं ये BTC USDT का चार्ट मैंने खोल रखा है USDT का, एंड टाइमेक्स एक्सचेंज का है फिलहाल तो। एंड आप देखोगे ये BTC का डेली पे मैंने चार्ट लगा के रखा है। चार्ट और मैंने रेजिस्टेंस और सपोर्ट, ये दो वीडियोस ऑलरेडी हमारी प्लेलिस्ट पे आ गई हैं चैनल पे, वो जाके चेकआउट कर लेना। हमारे चैनल पे टेक्निकल एनालिसिस की एक प्लेलिस्ट है जिसमें आपको शुरुआत से पहले लेक्चर से ही सीखने को मिलेगा। चार्ट की पहली वीडियो होगी, दूसरी रेजिस्टेंस एंड सपोर्ट की। फिलहाल जब भी मैंने आपको बताया आपको कोई भी चार्ट दिखे, आप सबसे पहले क्या ड्रॉ करोगे, रेजिस्टेंस एंड सपोर्ट। फिलहाल के लिए मुझे सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस दिख रहे हैं। देखिए एक मेन ये अगर डेली के बेसिस पे देखेंगे तो एक 50,000 के आसपास का रेजिस्टेंस है। नीचे अगर हम आएंगे तो ये एक अच्छा सपोर्ट बना हुआ है जो कि तीस हज़ार डॉलर के आसपास ऊपर नीचे आप कर सकते हो, तीस हज़ार डॉलर के आसपास ये एरिया बहुत अच्छा सपोर्ट है। तो ये सब तो हम लोग को चार्ट में दिख रहा है। अब बात कर लेते हैं मूविंग एवरेजेस क्या होते हैं। मूविंग एवरेजेस अगर मैं आपको इन्वेस्टोपीडिया की डेफिनेशन बताऊं तो मूविंग एवरेजेस एक पास्ट को एनालाइज करने वाला इंडिकेटर है जो पुराने प्राइस मूवमेंट को एवरेज करके आपको बताता है। simple moving average क्या होता है, वो पुराने जो भी प्राइस होगा, जैसे कि ये प्राइस यहाँ पर यहाँ इतना था, यहाँ पर इतना था, इतना था, इतना था, सबका एवरेज लेगा और कितनी बार गिना उसने डिवाइड कर देगा उससे, जो हमारा मैथ में एवरेज होता है वो हम हो गया moving average. और moving average में जितनी वैल्यू आती है टाइम टू टाइम वो प्लॉट होती जाती है एक डॉट में, यानी कि डॉट डॉट डॉट, और उन डॉट को जोड़ दो तो एक लाइन बनती है। उस लाइन को कहते हैं हम चार्ट में टेक्निकल एनालिसिस में moving average. ये लाइन बहुत इंपॉर्टेंट होती है और टेक्निकली ये साइकोलॉजिकली ट्रेडर्स के लिए सपोर्ट का काम करती है या फिर रेजिस्टेंस का काम करती है, क्योंकि ये लाइन एक ऐसी लाइन है जिसको सभी ट्रेडर्स फॉलो कर रहे होते हैं, इसलिए ये साइकोलॉजिकली ऑर्डर लगाने में मदद करती है या फिर एग्जिट करने में या फिर एंट्री करने में मदद करती है। गाइस, अब बात कर लेते हैं exponential moving averages क्या होते हैं। ये आपको मैंने अभी तक simple moving average बताया। अगर हम आपको exponential moving average के बारे में बताएं तो exponential moving average में क्या होता है कि आपको कुछ प्राइस मूवमेंट देखने को मिलते हैं, जैसे ये है is a type of moving average that gives more weight to recent prices in an attempt to make it more responsive to new information. ये एक इंपॉर्टेंट लाइन है, यानी कि अगर moving average सारे प्राइसेस का पिछले एवरेज लेता है तो exponential moving averages ऐसा होता है जो रिसेंट के दिनों का ज़्यादा वेट लेता है, इनको ज़्यादा मानता है और पुराने वालों को कम मानता है। यानी जो अभी जस्ट हुआ है डाटा, उस डाटा को ज़्यादा वेट देता है, उस डाटा को ज़्यादा मान्यता देता है बजाय पुराने डाटा के। तो पुराने डाटा को भी ऐड करता है लेकिन इसको ज़्यादा वेटेज देता है। ये इसके फॉर्मूले में बताया गया है एंड ये इसका फॉर्मूला है ईएमए का, आप देख सकते हो। ठीक है, तो moving average एक्सपोनेंशियल होता है, वो ज़्यादातर हमारा काम करता है हमारे ट्रेडिंग डिसीजन में। simple moving average को भी यूज़ करते हैं कुछ लोग, लेकिन सिंपल से बेटर मूविंग कहलाता है। अगर मैं आपको दिखाऊं तो मैं आपको पहले सिंपल भी दिखा देता हूं ताकि आपको आसानी हो। simple moving average पे अगर मैं क्लिक करूं तो ये आपका simple moving average है। ठीक है गाइस, ये सारी मूविंग एवरेजेस है, ट्वेंटी, फिफ्टी, हंड्रेड, वन फिफ्टी, two hundred, सारी मूविंग एवरेजेस हैं। आप देख सकते हो इसमें कौन कौन सी चल रही है, कौन कौन सी नहीं चल रही है। ठीक है, कितनी सपोर्ट है, कितनी रेजिस्टेंस है। ये simple moving average हो गया। अब मैं इसको अगर हटा दूं यहाँ से, तो गाइस अगर मैं इसको यहाँ पर हटा दूंगा तो यहाँ से आप देखोगे यहाँ से डिलीट कर दिया। अब मैं गया यहाँ पर और मैंने लिखा यहाँ पर moving average. ये देखिए, ये moving average simple moving average जो होता है, जो नॉर्मली आप ड्रॉ करते हो, वो जो पिछला वाला मैंने ड्रॉ किया उसमें सभी आ जाते हैं। ये moving average है आपका। अब एमए में क्या होता है, सेटिंग्स में आप जब जाओगे ट्रेडिंग व्यू में या फिर किसी भी चार्ट में, तो आपसे इनपुट मांगता है। इनपुट में लेंथ मांगता है। लेंथ का मतलब क्या है ये समझ लेते हैं। लेंथ वो गिनती होती है जितनी गिनतियों तक वो पिछले प्राइस को गिनता है और उनका एवरेज निकालता है। यानी अगर प्राइस यहाँ पे moving average पॉइंट बन रहा है तो वो पिछले कितने लेगा, जितने मैंने 9 लगा के रखा है moving average में। गाइस जैसे मैंने यहाँ लेंथ में 9 लगा के रखा है तो इससे पिछली 9 कैंडल्स का एवरेज लेके चलेगा और उस हिसाब से चेंज होगा। 1 2 3 4 5 6 7 8 9, 9 कैंडल्स का एवरेज लेके अगला जो है वो बनाएगा। इस तरीके से वर्क करता है। अगर मैं इसको चेंज कर दूं 9 की जगह मैं कह देता हूं कि मुझे पिछले 200 दिन की कैंडल का चाहिए और एंटर कर दूं, तो ये चेंज हो गया। देखिए आप, ये पिछले 200 दिन का एवरेज निकाल के एक लाइन इसने ड्रॉ करी जो पिछले 200 दिन का एवरेज लिए हुए है। तो ये एक इस तरह से simple moving average वर्क करता है। अब हम बात कर लेते हैं इंपॉर्टेंट चीज़ की, जो होते हैं हमारे exponential moving average. यही सबसे इंपॉर्टेंट होते हैं। एक्सपोनेंशियल अगर हम लिखें आपको दिख गया होगा यहाँ पे exponential moving average आ जाएगा, ठीक। आप उस पर क्लिक करोगे और आपकी एक लाइन बन गई ब्लू कलर की। आप देखोगे कि exponential moving average बहुत ज़्यादा हिल रहा है, ढुल रहा है। क्यों? क्योंकि ये रिसेंट प्राइस मूवमेंट से बनता है और ये ज़्यादा हिल ढुलता है। सबसे पहले हम इनपुट्स में जाएंगे, इनपुट में इसको लगा देते हैं 50 डेज़ का, और स्टाइल में जाके इसकी जो कलर है उसको थोड़ा चेंज कर देते हैं, ग्रीन कर देते हैं और थोड़ा मोटा कर देते हैं साइज़ में। ये देखिए, ये आपके सामने ग्रीन कलर की एक moving average है एक्सपोनेंशियल ईएमए। आप देखोगे कि यहाँ पे प्राइस इतना बड़ा था जनवरी के समय में और इसने एग्जैक्टली exponential moving average को सपोर्ट कंफर्म करा था। ये देखिए, इसको सपोर्ट लेके ऊपर चला गया। तो यही चीज़ है आपको बताने की, यहाँ पे फिर से इसने इसको सपोर्ट लिया, फिर ऊपर चला गया। लेकिन इस बार जब इसने इसको सपोर्ट तोड़ दिया तो नीचे आके फिर से इसने ऊपर आया, लेकिन फिर से तोड़ता ही चला गया। तो जिस वक्त ये इससे नीचे आ गया ईएमए से, तो हमें डाउन ट्रेंड देखने को मिल गया। जब तक ईएमए से ऊपर हैं हम तो वो अप ट्रेंड है, और जब तक ईएमए से नीचे हैं तो डाउन ट्रेंड है। ये किसी भी ईएमए में चल जाता है। अब अगर हम एक और ईएमए ले लेते हैं यहाँ पर और exponential moving average को एक और खोलते हैं तो देखेंगे आप एक और नई ईएमए बन गई जो कि ब्लू कलर की है। अब इसकी भी हम सेटिंग्स में जाएंगे और कुछ चीज़ों को चेंज करेंगे। इसको हम देंगे रेड कलर या फिर ऑरेंज कलर और थोड़ा मोटा कर देंगे। इसको हमने थोड़ा मोटा करा, उसके बाद इनपुट में गए और इसको मैं मान लीजिए 200 लगाता हूँ। ये 200 दिन का डाटा लेगी और पिछली वाली ग्रीन वाली 50 दिन का डाटा लेगी। गैस ये देखिए, ये आपके सामने एक चीज़ आई। अब आपको समझाने वाला हूँ एक बहुत ही बेहतरीन कॉन्सेप्ट में। देखिए, 50 दिन को लेने वाली जो होती है उसको मैं शॉर्ट टर्म कह दूंगा moving average, ठीक। और जो 200 दिन से कैलकुलेट कर रही है वो देखिए कम हिल डुल रही है, वो सीधी ऐसी स्मूथ जा रही है। और जो 50 दिन की ले रही है, जितना कम दिन के लोगे वो उतनी ज़्यादा हिलेगी, क्योंकि वो उतने पिछले दिन की ले रही है, तो ज़्यादा ये रिसेंट होती है, ठीक है। कई बार ये फॉल्स सिग्नल भी दे देती है, इसीलिए। तो अब मैं आपको बताता हूँ कि आपको कैसे बाइंग और सेलिंग सिग्नल्स मिलते हैं moving average में। ऑब्वियस सी बात है, मैं हमेशा बताता हूँ बाइंग एंड सेलिंग सिग्नल आपको मिल ज़रूर जाते हैं इंडिकेटर से, पर उनको कभी भी बिना कंफर्मेशन के यूज़ नहीं किया जाता। यानी कि आपको उन्हें कंबाइन किया जाता है ताकि और भी इंडिकेटर्स आपको वही साइन दिखा रहे हो बाइंग और सेलिंग का जो ये दिखा रहा हो। अब देखिए यहाँ पर क्या हुआ है, 50 का ईएमए था, ठीक गैस, एंड 50 का ईएमए था, नीचे वाला 20 का था। आप देखोगे 50 वाला ज़्यादा हिलता है, जल्दी जल्दी हिलता है प्राइस के हिसाब से, और 200 वाला स्मूथली जाता है। अब जब short term moving average long term moving average के कभी भी नीचे आ जाए तो उसको हम कहते हैं Death Cross.
Death cross ही हुआ था अभी रिसेंटली बिटकॉइन का, आप देखोगे इस तरीके से फेसबुक का एक डेथ क्रॉस हुआ था मई में 2018 के समय में, और ये डेथ क्रॉस हुआ था जिसके बाद प्राइस नीचे जा रही थी। पर वही मैं आपको समझा रहा हूँ, ये डेथ क्रॉस एक फेक डेथ क्रॉस भी हो सकता है, इसीलिए मैं आपसे कहता हूँ कि आपको और भी इंडिकेटर यूज़ करने चाहिए। ये स्पेशली मैंने एग्जांपल आप लोगों के लिए लिया ताकि आपको समझ में आए कि डेथ क्रॉस नकली भी हो सकता है। यानी हम ऊपर भी देखिए, फेसबुक तुरंत ऊपर चला गया था मई के बाद और बहुत हाई चला गया डेथ क्रॉस होने के बाद, और ये ओरिजिनल डेथ क्रॉस कहलाया जाएगा जिसके बाद हम नीचे ही नीचे आ रहे थे। तो डेथ क्रॉस कब होता है? जब 50 डे ईएमए 200 डे ईएमए के नीचे आ जाती है। ये बिटकॉइन का रिसेंट डेथ क्रॉस है। ये देखिए ग्रीन वाली ईएमए यानी short term moving average, exponential moving average, long term exponential moving average के नीचे आ गई, तो हमारे यहाँ पर डेथ क्रॉस हो गया और हम डाउन ट्रेंड में हैं और बहुत ज़्यादा सेल ऑफ आपको देखने को मिला था इस समय। तो ये एक चीज़ है जो आपको पता होनी चाहिए, ठीक है गाइस। एंड अब मैं आपको बताता हूँ एक गोल्डन क्रॉस के बारे में, इसका जस्ट अपोजिट क्या होता है। आपको एक चीज़ समझ में आनी चाहिए कि ये जो 50 और 200 लिया आप इसकी जगह कुछ भी ले सकते हो। शॉर्ट टर्म का मतलब है जिसमें कम गिनती आपने डाली होगी और लॉन्ग टर्म वाले में ज़्यादा गिनती डाली होगी। अब मैं आपको दिखाता हूँ बाइंग सिग्नल कहाँ पे मिल रहा है। डेथ क्रॉस हमेशा सेलिंग सिग्नल होता है, ठीक। अब मैं आपको बताता हूँ बाइंग सिग्नल आपको कैसे मिल सकता है। इस जगह पे जब आप जाओगे तो आप देखोगे, थोड़ा सा इधर हो जाते हैं हम लोग। चलिए टाइम फ्रेम थोड़ा सा चेंज कर देते हैं। एक दिन की जगह इस चार्ट में पीछे का डाटा दिया नहीं है, फोर आवर्स में कर देते हैं। अब मैं इसको फोर आवर्स में कर दूं अगर, तो थोड़ा सा जूम आउट करना पड़ेगा एंड आपको दिखाते हैं एक बार। ये एक गाइज हो सकता है शॉर्ट टर्म का, आपको इधर मिल जाएगा। एक शॉर्ट टर्म का आपको जो है सिग्नल वो यहाँ पर मिल रहा है जो 22 जुलाई के अकॉर्डिंग आसपास है आई थिंक. एंड इसको हम जूम कर सकते हैं और भी ज़्यादा। और जब मैं इसको जूम करूँगा तो सॉरी मैं लैपटॉप के अपने ट्रैक पैड से कर रहा हूँ तो इसलिए थोड़ा सा आपको दिक्कत हो रही होगी आ, देखने में कि जो मैं मूवमेंट कर रहा हूँ। ये देखिए, आप देखेंगे यहाँ पर, ठीक है गैस। सबसे पहले आप देखोगे कि ये रेड वाली लाइन से ग्रीन वाली नीचे आ गई और शॉर्ट टर्म moving average जब नीचे आई तो हम डाउन ट्रेंड में थे, लेकिन जैसे ही ग्रीन वाली ने रेड वाली के ऊपर एंट्री मारी और ऊपर चली गई तो हम अप ट्रेंड में आ गए। और आप देखोगे कि हम ऊपर ही चल रहे हैं तब से, तब से हम ऊपर ही जा रहे हैं। एंड देखिए आप किस तरह से हम ऊपर ही ऊपर जा रहे हैं। तो ये एक चीज़ जो मुझे आपको बतानी थी कि हम अप ट्रेंड में हैं जब जब रेड ग्रीन वाली रेड वाली के ऊपर है। अभी अगर मैं दूसरे चार्ट में आपको दिखा दूं, क्योंकि इसमें शायद आपको देखने में दिक्कत हो रही होगी, तो मैं आप आपको किसी और में दिखा देता हूँ। मान लीजिए कुकॉइन में दिखा देता हूँ।
तो कुकॉइन में आपको थोड़ा सा क्लियरली समझ में आएंगी चीज़ें। और ये देखिए, आप देख सकते हो ये पूरा चार्ट है, Death Cross आपको क्लियरली दिख रहा है। एंड यहाँ पर हम लोग नीचे आ गए थे काफ़ी ज़्यादा, एंड ये Death Cross की वजह से हो रहा था। तो अब मैं थोड़ा सा आपको इसको फोर आवर की जगह वन आवर कर, वन डे कर देता हूँ, तो आपको देखने में आसानी होगी। कुल मिला के आपको समझ में आ रहा है ना कि गोल्डन क्रॉस क्या होता है और Death Cross क्या होता है। गोल्डन क्रॉस तब होता है जब short term moving average long term moving average से, exponential moving average से ऊपर चली जाती है। आपको Death Cross तो पता ही होगा, Death Cross में नीचे आ जाती है ग्रीन वाली रेड वाली के, लेकिन गोल्डन क्रॉस में क्या होता है, ग्रीन वाली रेड वाली के ऊपर आ जाती है। ठीक, नीचे जाती है तो Death Cross, ऊपर आती है तो गोल्डन क्रॉस। ये देखिए गोल्डन क्रॉस, ये है गोल्डन क्रॉस इस जगह पे चार मई दो हज़ार उन्नीस को ये दिखा रहा है। ये देखिए ग्रीन वाली ऊपर गई और हम अप ट्रेंड में आ गए, और जैसे ही ग्रीन वाली नीचे आ रही थी ऑरेंज वाली के, तो हम डाउन ट्रेंड में थे। तो ये मूविंग एवरेजेस का कॉन्सेप्ट है गाइस। I hope आपको दोनों चीज़ें समझ में आई हो। ये देखिए Death Cross का एक साइन है, ये fifty day E M A, two hundred E M A. Death cross generally बोला जाता है फिफ्टी डे ई एम ए और टू हंड्रेड डे ई एम ए को, एंड बाकी भी होते हैं, आप छोटे मोटे भी देख सकते हैं। और ट्रेडर्स जो इसको कैसे यूज़ करते हैं वो भी बता दूं। जैसे ये मैंने डे का चार्ट खोल रखा है, जो मेनली इंट्राडे ट्रेडर्स होते हैं वो उसको एक घंटे दो घंटे में देखते हैं और सिग्नल देखते हैं कि ई एम ए ने क्रॉस किया कि नहीं, फाइव वाले को या टेन वाले को, ऐसे करके वो ट्राई करते हैं। तो गाइस I hope आपको क्लियरली समझ में आया होगा कि क्या मैं कहने की कोशिश कर रहा हूँ और आपको समझ में आया होगा ई एम ए का इस्तेमाल कैसे होता है। अब मैं आपको एक और चीज़ बता दूं कि ई एम ए को कभी भी अकेले नहीं यूज़ करना, क्योंकि ये पार्ट यानी कि पास्ट से डिराइव डाटा होता है, यानी पिछले जो पहले हो चुका है उससे ये जानकारी निकालता है, इसलिए इस पे आप भरोसा नहीं कर सकते अकेले। इसीलिए आपको सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस आने चाहिए। जैसे ये एक लाइन सपोर्ट है तो आपको पता होना चाहिए कि इस सपोर्ट से नीचे आएगा और ई एम ए से नीचे भी आ गए हम लोग, तो एक Death Cross भी हुआ है और हम नीचे आ रहे हैं, लेकिन इस जगह एक सपोर्ट था तो हमें यहाँ से ऊपर की ओर एक बाउंस बैक दिख सकता है। तो इस तरीके से आप ज्वाइन करते हो, कंबाइन करते हो और सारे कॉम्बिनेशन से, तब जाके आपको जो है कॉन्फर्मेशन मिलती है ट्रेड की। तो गाइज I hope आपको मदद मिली होगी, कुछ सीखने को मिला। अगर सीखने को मिला है तो प्लीज़ वीडियो लाइक करेगा, चैनल सब्सक्राइब करेगा। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching this video.